Hi everyone, my name is Zara, this is my next lecture. आज का lecture है मेकलोरियन सीरिस पे, कि मेकलोरियन सीरिस क्या होती है, इससे प्रीविस लेक्चर में आपको में थोड़ा सा बताया था, जब मैं डिस्कुस के था टेलर को, कि मेकलोरियन सीरिस क्या होती है, मेकलोरियन सीरिस क्या होती है, टेलर सीरिस को मैं जैसे आपको एक्स्प्लें किया था, कि टेलर सीरिस क्या होती है, पावर सीरिस जो अलाओ करती है, किसी भी फंक्शन की वैल्यू को हम कैल्कुलेट कर सकें, किस तरह यूज करते हैं, फंक्शन का डेडिवेट वे किसी भी सिं तो मेकलोरियन सीरीज की मैं जस्ट डेफिनिशन ये भी लिख सकती हूं मेकलोरियन सीरीज इस एक्चुली एक्सपैंशन अफ तेलर सीरीज अफ फंक्शन बट एट पॉइंट जीरो अगर जीरो पॉइंट पे वो सीरीज की एक्सपैंशन हम करें अगर टेलर सीरीज को हम जीरो पॉइंट पे ले रहे हैं फंक्शन की डेरिविटिव की सारी इंपर्ट वैलियू जुतनी भी कैलकुलेशन करें जीरो पॉइंट पे करें उसी Taylor Series को हम McLaurian Series का नाम देते हैं तो McLaurian Series basically expansion है Taylor Series के लेकिन point पे जब function को हम point कर दें 0 तो आज हम जितनी भी example discuss करेंगे McLaurian Series की तो वो point x is equal to 0 पे ही होगी तो मैं उपको बताऊँगी किस तरह आपने McLaurian Series निकालनी है McLaurian Series के सबसे बले हम notation करते हैं McLaurian Series को भी हम submission में infinite sum होता है McLaurian Series भी तो हम इसको submission में लिख सकते हैं कुछ इस तरह Fn A लेकिन यहाँ पर A की जगाँ आप कर दें 0 over n factorial x raised to power n Fn यहाँ पर मैंने जब Taylor कर वह था तो मैंने A लिखा था और x-a raised to power n लिखा था क्योंकि अब point हमारा 0 होगा तो हम जितनी भी series की representation करेंगे वो हम F raised to power n adds 0 point यहाँ पर यह n रिप्रेजेंट कर रहे derivatives के order अगर 0 है इसका मतलब function की value है अगर 1 है इसका मतलब first derivative है अगर 2 है तो इसका मतलब second derivative है इसी तरह F n 0 का मतलब है nth derivative function का किस point पे 0 point पे over n factorial into x raised to power n x की जो भी यहाँ पर power derivative की होगी वो ही x की यहाँ पर power होगी इसी को हम किस तरह अगर मैं इसी form को expand करो तो यह कुछ इस तरह expand होगी जहाँ जहाँ n आप वहाँ पे 0 put करें तो मेरे पस क्या बन जाएगा F 0 0 over n factorial sorry 0 factorial into x raised to power 0 first term बनेगी इस summation की इसके अगर second term निकालें तो आपने क्या करना है इस पूरे function में जहाँ जहाँ n है वहाँ पे n is equal to 1 put करना तो यहाँ पे यह second term ओपन हो जाएगी इसी तरह हम इसको expand कर सकते हैं जितनी भी terms करना जाएं तो मैं इसके second term expand कर रहे हूँ similarly मैं इसकी third term expand कर रहे हूँ और आगे fourth term up to son infinite है तो infinity तक इसी चीज़ को अगर मैं इसको थार्ट सब्लिफाय करूँ तो F 0 0 का मतलब क्या है function का just function की value किस point पे? 0 point पे x raised power 0 1 0 factorial 1 तो यह F of 0 बन जाएगा plus इसको जब हम solve करेंगे तो हमार पासेगा function का first derivative 0 point पे second का जब करेंगे तो function का second derivative 0 point पे x square over 2 factorial similarly x3 over 3 factorial up to son तो अगर आगे जब हम examples करेंगे तो मैंने आपको यह form इसलिए कराई example करें हम इस form को use करते हुए function जो भी हमारे पर series आएगी उसका McLaurian series किस तरह निकालना है तो हम McLaurian series क्या करेंगे function की जो value होगी McLaurian series को use करते हुए इस formula को use करते हुए निकालेंगे तो अब हम सबसे पहले इसलिए करते हुए इस एक्जाम्पल इस पहले में आपको यह बहुत इंपर्टेंट पॉइंट बताने लगिए अगर आपको यहां प्याया था find taylor series of fx is equal to cosex at x is equal to zero तो आपने confuse नहीं होना taylor में अगर यहां पर zero आ रहा है तो आप McLaurian series लगा के इसको कर सकते हैं क्योंकि जब भी taylor में point x zero होता है तो उसी को हम McLaurian series कहते हैं अगर आप taylor series यहां पर लिखा होता और x is equal to zero हाता तो आपने McLaurian series का ही formula अपलाई करेके इसको answer निकाला है अगर आपको यहां पर find McLaurian series of function fx is equal to cosex और यहां पर यहां पर यह चीज़ मेंशन ना होता और McLaurian series कह दी जाती तब भी आपने confuse नहीं होना कि आपको point given नहीं है McLaurian series की बात और यह तो understood a point zero ही है तो अगर आपको tailor कहें दिया जाए और यहां पर point zero दे दिया जाए तो भी McLaurian series है अगर आपको McLaurian series कहें दिया जाए और point ना दिया जाए तब आपने understood है कि x is equal to zero लेके function को solve करना है function के approximate value निकालनी है तो यहां पर find McLaurian series fx is equal to cosex at x is equal to zero तो आपने just McLaurian series का formula apply करना है जो के यह वला है आपने इसका formula पर कना इस function की McLaurian series निकालनी है up to solve यह हमारे पास है formula इस formula को आप एका नाम देतें अब इस formula के according आपने क्या करना है values निकालनी है निकालने के पर इस formula में जहां जहां वह values आती है आपने add करके आपने simplify करना आपके पास answer आजाएगा तो हम सबसे पहले f of zero की value निकालते है हमारे पास function है cause x तो f of zero हमारे पास क्या होगा जहां जहां x है वहां वहां 0 आपने put करना है तो cause 0 की value क्या होती है 1 next हमारे पास हमें value चाहिए f derivative 0 की तो हम यहां पर क्या करेंगे सबसे पहले function का derivative निकालेंगे तो cause x का derivative क्या होता है minus sin x minus sin x की value 0 पे क्या होगी minus sin 0 is 0 is equal to 0 again इस function का derivative minus as it is रहेगा और sin x का derivative क्या होता है cause x जब हम इसकी पर function की value निकालेंगे 0 पे तो मारे पास क्या आजएगा minus score 0 minus score 0 की value क्या होती है 1 तो यहां पर आजएगा minus 1 इस तरह आपने values निकालते जाने हैं पर 3rd term तक निकाले हैं आप इसको 4th 5th तक भी लेके जा सकते हैं minus as it is score x का derivative minus sin x minus into minus plus sin x 0 पे sin x की value क्या होगी 0 क्योंकि यहां पर मेरे पास 1st derivative जीरो है 3rd derivative जीरो है तो मैं 4th and 5th की भी value निकालूंगी ताकि मारे पास कोई answer आजए कोई form बन जाए तो इसका मैं आगे कर रही हूँ 4th derivative sin x का आगे derivative लेंगे तो क्या आजएगा cos x again function की value 0 पे क्या आजएगी 1 और last पे मैं इसका 5th derivative ले रही हूँ तो minus sin x minus sin into 0 which is equal to 0 अब क्यूंके हमारे पे सारी values आगे हैं तब हमने क्या करना है values को just इसके अंदर put करना है तो हमारे पास क्या आएगा f of x is equal to f of 0 plus f derivative 0 x plus f double derivative 0 x square over 2 factorial plus f triple derivative 0 3 factorial इसके पर रहे हैं मैं just formula इदर लिख रही हूँ तो आपने भी formula लिख लेना है और बस उसके बाद इसके अंदर values put करनी है अब 200 आप 3rd तक भी कर सकते थे आप 4 तक भी कर सकते थे चाहे आप 3 terms निकाल लें यह आप पे डिपेंड करता है मैंने इसलिए 5 terms निकाल लेंगे कि कुछ value 0 आ रही थी तक हमारे पर एक form बाही थे अब मैं simply क्या करेंगे इसकी values put करेंगे f of 0 क्या था 1 तो यहां पे वापस क्या आजएगा fx is equal to 0 plus f derivative 0 0 तो यहां पे था 1 तो यहां पर 1 आएगा 0 into x plus f derivative 0 के पर value क्या थी minus 1 तो यहां से हम minus 1 लेंगे minus 1 x square over 2 factorial plus third derivative की value versus 0 तो यहां पे आजएगा 0 into x cube over 3 factorial plus fourth derivative की value cos x पे क्या आई 1 तो हम पर ते इसको यहां पे 1 x is per 4 और 4 factorial similarly 5th की क्या थी 0 into up to 6 इसको simplify करेंगे तो यहां पे 1 0 into something 0 जब भी किसी चीज़ के साथ मुल्टिप्ले होता है तो उस पूरी term को 0 कर देता है next term की आजएगी minus x square over 2 factorial third term की आजएगी versus 0 fourth term की आजएगी x raised power 4 over 4 factorial up to so on तो यह था हमारा final answer किसका fx macloreal series fx is equal to cosec अगर आपको macloreal series आए function cosec की at x is equal to 0 तो आपने simply just values निकालने है function के निकालने के बाद आपने उसके इंदे put करने तो आपके पास final macloreal series आजएगी जो जिस भी function की पूछी जाएगी इसे से related हमें एक और example करते हैं next example है हमारा पास find macloreal series next example है find macloreal series of function one over one minus x simply आपने क्या करना अगर आप आप मेंस कोई confused हो गया कि मैंने macloreal series तो लिखा लेकि पॉइंट में लिखा तो यह understood है अगर macloreal series आगी है तो understood है कि आपके पास point क्या होगा x is equal to zero अगर आपसे tailor पूछ ली जाए तब आपको point given ना हो तो फिर question के मिस्टेक है यूँकि टेलर हमेशा किसी specific point पे होती है अगर आपको macloreal के दी जाए और point ना दिया जाए तो understood है कि point यहां पे जीरो है अगर आपके simply क्या करना है macloreal series आपने जस्ट पहले इसका formula हमें पता है इसका formula क्या होता है तो आपने इसको start कैसे करना है सबसे पहले आपने function लेना है और function की value at point जीरो पर ले लेना है तो वह आजाएगा हमारे पास 1 over 1 which is equal to 1 नेक्स्ट आपने क्या करना है function का first derivative लेना है जब हम इस function का derivative लेंगे तो वह कुछ इस तरह होगा मैंने क्या किया है इसको मैंने term को denominator से nominator में लेकी हूँ तो इसकी जब पावर थी positive 1 वह minus में चलेगी है चाहे आप इस तरह करके power rule लगा दें चाहे आप इसी form पे quotient rule लगा दें quotient rule length ही होना था मैंने इसलिए power rule की तरफ लेके गी हूँ पावर पहले function में से power में से minus 1 again function का derivative तो यह आजेगा minus 1 into 1 minus x raise to power minus 2 again function का derivative लेंगे तो इसका आजेगा minus 1 जब इसको हम solve करेंगे तो minus into minus plus 1 minus x raise to power minus 2 इसी function का derivative का हम किस point लेंगे 0 point पे answer तो यह देगा 1 minus 0 raise to power minus 2 which is equal to 1 अगर आपको इस तरह समझ नहीं है और 1 कैसे है तो आप इसको क्या करें 1 minus 0 1 1 की power minus 2 है तो 1 ही होगा थर्ड डेरिवेटिव लेंगे इस function का तुम्हारे पस क्या आएगा power पहले power में से minus 1 again इस function का derivative minus 1 minus into minus positive 2 1 minus x raise to power minus 3 अब हम क्या करेंगे second derivative की value 0 point पे लेंगे तो वो हमारे पस क्या आजाएगी 2 इसी तरह हम third value लेंगे इस function के तुम्हारे पस क्या आएगी third derivative लेंगे function का तुम्हारे पस function क्या था 2 into 1 minus x minus 3 इस form का हम दोबड़ा से derivative लेंगे minus 3 power पहले power में से minus 1 again derivative without power यहां पर यहां पर सक्या जाएगा minus into minus positive 3 1 minus x raise to power minus 4 2 into 3 is 6 1 minus x raise to power minus 4 और इस function का अगर हम value लेंगे points 0 पे तो आजएगी 1 minus 0 raise to power minus 4 which is equal to 6 मैंने यहां पर third terms तक power d इससे पिछली example में मैंने five terms तक power values लेंगे क्यों कि मैंने आपको बताया उसमें दो तीन values 0 आवीं थी इसके अंदर कोई भी value 0 नहीं तो मैं इसकी सिर्फ थर्टम तक power answers ले रही हूं अगर आपका दिल कर रहा है तो आप 4th 5th भी जा सकते हैं यह आप पर depend करता है अगर आपके पस time है तो आप 5 तक भी जा जले जाए लेकिन मैं यहां पर 3 तक ले रही है अब हम इसको करेंगे values को put करेंगे कि हमारे formula में using values in following formula जो कि हमारे पास है macloreal series का formula क्या होता है f of x किसके को होता है f of 0 plus first derivative 0 पे second derivative 0 पे third derivative 0 पे up to so on जब है इसके अंदर हम values put करेंगे तो आपस f of 0 की value क्या थी 1 हम वो put कर देंगे 1 plus first derivative की value 0 पे क्या थी 1 हम इसके अंदर लगा देंगे 1 into x plus second derivative की value क्या थी 0 पे 2 तो हम यहां पे लगा देंगे 2 x square over 2 factorial plus third derivative की value हमारे पे 0 पे क्या थी 6 up to so on इसको थोड़ा सम्सिंप्लिफार करेंगे 1 plus 6 2 factorial का आँदर आता है 2 2 से 2 cancel होजेगा तो यहां पर रहाजेगा x square plus 6 x cube 3 factorial cancel होता है 6 6 से 6 cancel मारे पास यह जो form बनेगी इसकी कुछ इस तरह बनेगी 1 plus x plus x square plus x cube plus up to so on तो मारे पास यहां पर function 1 over 1 minus x की factorial series आ गी है 1 plus x plus x square plus x cube up to so on तो यह था मारा आज का lecture में factorial series के उपर अगर आपको इससे कोई example समझ नहीं आ रही तो आप मुझे जरूर comment box में बताएं मैं आपको next lecture में example करवा दूंगे इस lecture में कुई मसला होता आप मुझे वह भी बता सकते मैं आपकी वह भी confusion दूर कर दूंगी thank you so much for watching